हे गाइस, हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक बार और एक नए फूड वीडियो में। अगर आप vrat रखते हैं और चाहते हैं कि आपके बच्चे भी vrat रखें तो बच्चे बोर ना हो falahar से, उसके लिए आज मैं आपके लिए एक falahar की recipe शेयर कर रही हूँ। मैंने इसे महाशिवरात्रि पे बनाया था क्योंकि मेरे बच्चों ने भी इस बार vrat रखा था और मैं चाह रही थी कि उनके लिए कुछ अलग बनाऊं। साबूदाना के बॉल्स हम बना रहे हैं, आप इसे चाहे तो vrat के अलावा भी खा सकते हैं, इसमें अपनी पसंद की चीजें ऐड करके बहुत थोड़ी सी चीजें डाल के हम इस टेस्टी सी चीज recipe को बनाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है आधा कप रेगुलर साबूदाना। इसे मैं कर रही हूँ वॉश। जरूरी नहीं है साबूदाने को वॉश करना, आप इसे ऐसे ही पीस सकते हैं, लेकिन मैंने धूल मिट्टी साफ करने के बारे में सोच के इसे भिगो लिया थोड़ा सा और फिर इसका पानी सारा ड्रेन कर दिया है। साबूदाने को धोने से, थोड़ा सा मल के धोने से उसमें जो स्टार्च अलग से होता है उसे आप अलग कर सकते हैं और ज़्यादा इसमें कुछ नहीं होता है साबूदाने में, थोड़ी बहुत धूल मिट्टी भी अलग हो जाती है। यहाँ पर धो लिया है मैंने क्योंकि मैं vrat के लिए बना रही थी तो मुझे थोड़ी साफ सफाई से बनाना था। अब इसे एक जार में शिफ्ट करके इसे पीस लेते हैं। साबूदाने को पीसते समय इसमें पानी का इस्तेमाल मत कीजिए, आप ऐसे ही पीस लीजिए, ये इजीली पिस जाता है। पिसे हुए साबूदाने से जो हम बॉल्स बनाते हैं वो बहुत अच्छे बनके तैयार होते हैं। दूसरे स्टेप में हम यहाँ पे एक पैन में ऑयल डाल के डालेंगे मूंगफली। मूंगफली को गरम-गरम तेल में डालने से बहुत अच्छी खुशबू आती है, मूंगफली अंदर तक बहुत अच्छी कुक होती है, उसका छिलका अच्छे से भुन जाता है और टेस्ट बहुत अमेजिंग आता है। इसलिए जब भी आप vrat के लिए किसी चीज़ को बनाएं तो गरम-गरम ऑयल में मूंगफली को डाल के भूनें, इससे मूंगफली की खुशबू बहुत अच्छी आएगी और साथ ही साथ स्वाद भी बहुत बढ़िया आएगा। मूंगफली को भून के निकाल लीजिए, इसे पीस के साइड में रख लीजिए क्योंकि इसका हम एक दरदरा सा पाउडर बना के अपनी बॉल्स में इस्तेमाल करेंगे और इसीलिए मैंने इसे हाई फ्लेम पे भूना है। यहाँ पे मैंने लिए हैं तीन आलू। आलू को मैंने मैश कर लिया है और आप इसमें डालूंगी मैं ये साबूदाने का पाउडर। ये देखिए बहुत इजीली ये पिस जाता है क्योंकि ये थोड़ा गीला था इसलिए थोड़ा इकट्ठा हो गया है। ये सूखा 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 सा जैसे चूना होता है ना, उस तरह से पिस के तैयार होता है। अगर हम वैसे नॉर्मली जो साबूदाना का वड़ा बनाते हैं या फिर vrat में जो टिक्की साबूदाने की बनाते हैं उसके लिए हमें साबूदाने को भिगोना पड़ता है, फिर उसके लिए लग जाता है टाइम। और इंस्टेंट सी recipe अगर आप चाहें तो इस तरह से बिना भिगोए बना सकते हैं। इस तरह से हाथों से सीधे तोड़ लीजिए, आपको देख लेना है कि इसमें कोई बड़ा दाना ना हो। यहाँ पे मैं ले रही हूँ कुटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा पुदीना, थोड़ा सा धनिया और साथ ही थोड़ा सा अदरक। क्योंकि मैं vrat के लिए बना रही हूँ तो ज़्यादा सामान इसमें मैं नहीं डाल रही हूँ। ये देखिए मूंगफली को मैंने पीस लिया है, कितना सुंदर ब्राउन कलर आया है, बिल्कुल जैसे ब्रेड क्रम्ब होते हैं ना, ये उसका काम करेगी। बाइंडिंग भी देगी, क्रंच भी देगी, टेस्ट भी देगी और खुशबू भी। सारी मूंगफली को मैंने इस तरह से इसे जार से निकाल के बोल में शिफ्ट कर लिया है।
अगर आप vrat के अलावा इन्हें बना रहे हैं तो आप इसमें पनीर, चीज़ या अपनी पसंद से कोई भी एक गरम मसाला डाल लेते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं vrat के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें गरम मसाला, चीज़ या पनीर ऐड नहीं किया है। इसके बाद इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिए। मैं थोड़ा सा ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि मैं इन्हें दही के साथ सर्व करूँगी। आप अगर vrat में नहीं बना रहे हैं तो सेंधे नमक के अलावा इसमें आप काला नमक भी डाल सकते हैं। ये vrat के लिए मैं बना रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें सिर्फ सेंधे नमक का इस्तेमाल किया है। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। इसमें कुछ भी ज़्यादा ऐड नहीं किया है और जब आप इसे खाएंगे तो इतनी बढ़िया खुशबू आती है इसे खाने में और इतना मज़ेदार लगता है कि जैसे बहुत ही सारी चीज़ों को बनाकर भी जब कुछ चीज़ डिश बनाते हैं ना तो वो भी इतनी टेस्टी नहीं बनती। यहाँ पे आपको इसे गूंथना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जो साबूदाना है वो थोड़ा सा सख्त हो जाता है और आलू के साथ अच्छे से बाइंड हो जाए, इसके लिए थोड़ी देर आपको इसे एक डेढ़ मिनट तक इस तरह मसलते हुए मिक्स करना है। ऐसा करने से साबूदाना और मसाले अच्छी तरह कंबाइंड हो जाएंगे। यहाँ पे आप चाहें तो थोड़ा सा धनिया और ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने बहुत थोड़ा सा धनिया और थोड़े से पुदीने के पत्ते ऐड किए थे। बस छोटी-छोटी बॉल्स बना लीजिए। छोटी-छोटी ही बनाइएगा, ज़्यादा बड़ी बॉल्स मत बनाइएगा। सिर्फ छोटी-छोटी सी बॉल्स बना के इसे हाथ में तैयार कर लीजिए। आपको ना हाथ पे ऑयल लगाने की ज़रूरत है और ना ही आपको हाथ में पानी लगाने की ज़रूरत है। ये बहुत ईजिली बिल जाते हैं। अगर आप चाहें तो इसकी इस टाइम पूरियाँ भी बना सकते हैं, फ्राई कर सकते हैं, ये चपटी भी हो जाती हैं, इसकी टिक्कियाँ भी बना सकते हैं, लेकिन आज मैं इसके बॉल्स ही बनाऊंगी क्योंकि ये मुझे बिल्कुल यूनिक लग रहा है। अगर आप चाहें तो इसमें चीज़ फिल कर सकते हैं vrat के अलावा बनाने के लिए, बच्चों को लंच बॉक्स में देने के लिए। आप इसमें से कोई भी ऑप्शन अपना सकते हैं। ये देखिए सारे बॉल्स मिनटों में बनकर तैयार हो गए हैं। Vrat में खाए जाने वाले कुछ ऐसे falahar होते हैं जिन्हें बहुत कम मसालों से बनाया जाता है, लेकिन कुदरती ऐसा होता है कि ये बहुत अच्छे बन जाते हैं। यहाँ पे मैं गरम तेल में इन्हें डाल रही हूँ। तेल का टेम्परेचर मैंने मीडियम टू लो रखा है, ज़्यादा तेल गर्म नहीं करना है, ये बिल्कुल चिपकेंगे नहीं। आप टेंशन मत लीजिए, ये ना तो फटेंगे ना ही तेल में जाके बिखरेंगे। बस आपने इसे रोल अच्छी तरह से करना है। एक बार में जितने आपके पैन में ऐड हो सकते हैं उतने डाल लीजिए और इन्हें कर लीजिए फ्राई। गोल्डन ब्राउन फ्राई होने तक इन्हें मीडियम फ्लेम पे फ्राई, आपको फ्राई करना है। एक बात का और आप ध्यान रखें कि जब आप साबूदाने का ये वड़ा या फिर ये साबूदाने का जो, उम, आप बॉल्स बना रहे हैं, इन्हें तलते समय आपको गैस की आंच को सिम नहीं करना है। अगर आप गैस की आंच को कम कर देंगी, बिल्कुल कम कर देंगी, तो उससे ये होगा कि एक तरफ से फूल के साबूदाना बाहर की तरफ आने लगता है।
अगर आप मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करेंगी फ्राई करेंगी तो ये साबूदाने के बॉल्स बिल्कुल भी कहीं से भी नहीं पिघलेंगे, कहीं से भी नहीं फटेंगे। ये एकदम से एक कवर ले लेता है ऊपर और बहुत क्रंची होता है जो उसका ऊपर का कवर होता है। तो ये देखिए, मैं इसे गोल्डन ब्राउन कर रही हूँ। ज़्यादा डार्क मत कीजिएगा, नहीं तो टेस्ट बिल्कुल अलग हो जाएगा। हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन करने के बाद इसे हम निकाल लेंगे। तकरीबन 10 से 12 मिनट में ये सारे साबूदाने के बॉल्स बनकर तैयार हो गए थे। आप इसे हरी धनिया पुदीने की चटनी के साथ vrat में खाइए, या फिर आप इसे हल्का सा फ्रूट रायता बना लीजिए उसके साथ खाइए, या फिर सिंपल दही के साथ खाइए। अमेजिंग टेस्ट देते हैं। vrat में हमेशा खाने वाली चीज़ों में हम चटपटे मसाले नहीं डालते हैं, लेकिन इसीलिए अगर आप इसे किसी हरी मिर्च या धनिया की चटनी के साथ खाएंगे ना तो ये बहुत अच्छे लगेंगे। जब मैं इन्हें बना रही तो इनकी खुशबू बिल्कुल वड़ों की तरह आ रही थी, लेकिन जब इन्हें खाया तो इनका टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट था। ये देखिए सारे वड़े फ्राई हो गए हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल फटे नहीं है, टूटे नहीं है, कहीं भी बाहर से स्टफिंग नहीं है इसकी बाहर निकली हुई, बाहर से क्रंची हैं और अंदर से बहुत सॉफ्ट हैं। ये देखिए जैसे भल्ले होते हैं ना, बिल्कुल उस तरह के लग रहे हैं, और जो बाहर से इसका टेक्सचर है ना वो टिक्की की तरह लग रहा है। ये देखिए बिल्कुल कम मसालों में बनी हुई चीज़ें बहुत टेस्टी हैं। इन्होंने बिल्कुल ऑयल भी सोक नहीं किया है, ये देखिए बिल्कुल ड्राई है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा ऑयली ऑयली, जब हम बड़े बनाते हैं ना तो थोड़े से ऑयली बनते हैं। ये देखिए इसने ज़्यादा ऑयल सोक नहीं किया है। तो अब जब
तो अब जब भी आप vrat रखें तो इन वड़ों को एक बार ज़रूर ट्राई करें। साबूदाने की बॉल्स की recipe आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। साबूदाना एक बहुत healthy चीज़ होती है, आप अपने घर में किसी को भी बना के खिलाएंगे तो हमेशा आपको तारीफ़ ही मिलेगी। अगली बार जब vrat रखना हो तो साबूदाने को इन बॉल्स को ज़रूर ट्राई कीजिए। मेरी recipe पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। Bye bye, take care.